हाय गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब अच्छे होंगे। मैं भी बिल्कुल अच्छी हूँ। यस गाइस, मैं गिव अवे अनाउंस करना भूल गई थी कल, एकदम मेरे दिमाग से निकल गया था। तो आज की वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, लास्ट में वीडियो में मैं गिव अवे अनाउंस करूँगी, तो कनेक्टेड रहिए। तो उससे पहले वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, अगर बालों से रिलेटेड आपकी भी कोई भी प्रॉब्लम्स हो रही है, अगर आपकी भी हेयर फॉल की प्रॉब्लम्स हो रही है, मोस्टली आज मैं आप सभी के साथ एक ऐसा हेयर ऑयल शेयर करूंगी जो ट्रिपल हेयर की ग्रोथ को बढ़ाता है। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई, डैमेज, रफ हो रहे हैं, सफ़ेद हो रहे हैं, समय से पहले आपके बालों की ग्रोथ रुक गई है, आपके बाल सफ़ेद होने लगे हैं। मोस्टली मैंने आजकल के बच्चों को देखा है कि वो फास्ट फूड ज़्यादा खाते हैं, जिस वजह से उनके बाल समय से पहले ही सफ़ेद होने लग जाते हैं। अगर यही सेम प्रॉब्लम्स अगर आपके साथ भी हो रही है, आपके बाल भी सफ़ेद होने लग गए हैं, तो आज मैं आपको एक ऐसा हेयर ऑयल बनाना बताऊंगी जो बालों की ग्रोथ को बढ़ाएगा, बालों को सफ़ेद होने से बचाएगा, जिसे बनाना और लगाना बहुत ही आसान है और जिसके लिए जो भी इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो आपको घर में ही मिल जाएंगे, आपको बाहर भी जाना नहीं पड़ेगा। तो आइए इसे कैसे बनाना है, कैसे लगाना है, मैं डिटेल से बताऊंगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो। Let's start.
इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर कढ़ाई में ले लिया है नारियल का तेल। यस, इसके अंदर डालेंगे मेथी दाना। मेथी दाना हमारी बालों की ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा ही बेनिफिशियल है। और अब हम इसमें डालेंगे लौंग। इस टाइप के आपको लौंग लेनी है जिसमें फूल वगैरह बने हुए रहते हैं। और साथ ही लेंगे तेज पत्ते। चार से पाँच आपको तेज पत्ते लेने हैं और इन्हें अच्छे से मिक्स करना है। और उसके बाद कम से कम जब तक कि ये काले नहीं हो जाते हैं, फूल नहीं जाते हैं, तब तक आपको इनको पकाना है। ये ऑयल आपके बालों के लिए वरदान है। ये आपके बालों की ग्रोथ को बढ़ाएगा। अगर आपके बालों में हेयर फॉल की प्रॉब्लम्स हो रही है, वो तो ठीक होएगी होएगी, नए बाल उग जाएंगे। बहुत से लोगों के कमेंट्स आते हैं जिसमें कहते हैं कि हमारे बालों की ग्रोथ रुक गई है, हमारे बाल बढ़ते नहीं हैं, बाल पतले हो गए हैं, झाड़ू जैसे बाल हो गए हैं, वो सभी ठीक हो जाएंगे। तो इस तरीके से आपको इसे पकाना है और ये बन के तैयार हो गया है। ठंडा होने के बाद इसे आपको अपने बालों में लगाना है। आप चाहें तो इसे एक बॉटल में भर के भी रख सकती हैं। और जब भी आपको लगे कि आप नहा रही हैं, उसके दो घंटे से पहले इसे हल्के गुनगुने से आपको अपने बालों में मसाज करनी है। और अब तो सर्दी आ गई है तो आप इसको बना के धूप में भी रख सकती हैं। धूप में रखने से ये होगा कि ये इसमें जब आप लगाएंगे एक तो जमेगा नहीं, दूसरा ये आप इजीली अपने बालों में लगाएंगे और काफ़ी मतलब असर करेगा। तो इसे आप ज़रूर लगाइए और लगाने के बाद कम से कम बाल धोने में दो घंटे का आप अंतर रखिए, उसके बाद ही आप बाल धोइए। आपके जो हेयर फॉल से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स है वो सभी ठीक हो जाएगी। बालों में अगर डैंड्रफ हो गया है, बाल सफ़ेद हो गए हैं, दो मुँह के हो गए हैं, सभी चीज़ें आपकी ख़त्म हो जाएगी।
सो गाइस, आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और इस तरीके से आपको इस ऑयल को बनाना है और अपने बालों में लगाना है। एंड गाइस, लास्ट में मैंने कहा था कि मैं गिव अवे अनाउंस करूंगी, तो इस मंथ के लिए मैंने दो गिव अवे गर्ल्स को चूज़ किया है। बट जिसका नंबर नहीं आया प्लीज़ उदास मत होना, सबका नंबर ले रही हूँ मैं। तो इस मंथ की गिव अवे विनर्स में है नेहा सिंह, जिसके लिए मैंने ये गिफ्ट सेलेक्ट किए हैं।
और सेकंड है मंजू चिक्कारा, जिसके लिए मैंने ये गिफ्ट सेलेक्ट किए हैं। आई होप आपको अच्छे लगे होंगे। अपना एड्रेस मुझे डीएम कर देना, जिससे जल्द से पहले पहले आपकी गिफ्ट आप तक पहुंच जाए। और जिसका नंबर नहीं आया प्लीज़ उदास मत होना, आपके लिए भी मैं लेकर आऊँगी जल्दी ही।